हेलो दोस्तों, मैं हूँ आपका पवन भारद्वाज। हमारे ब्लॉग में आपका स्वागत है। हमेशा हम आपको फिल्मों की खबरें दिखाते हैं, बॉलीवुड की एक से एक अच्छी अच्छी खबरें दिखाते हैं। आज हम पहुँचे हैं Mahabaleshwar, मुंबई से तकरीबन 250 से 300 किलोमीटर दूर Mahabaleshwar. तो हमने सोचा क्यों ना आज अपने दर्शकों को ये चीज़ दिखाई जाए कि Mahabaleshwar जाना हो तो कैसे जाए। तो ये वीडियो आखिर तक जरूर देखें और हाँ, सबसे पहले अगर वीडियो आपने लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। और हम कोशिश करेंगे और आप कमेंट बॉक्स में जाके लिखिए आप क्या देखना चाहते हैं। हमारी कोशिश रहेगी कि हर एक्टिविटी छोटी-छोटी आपको दिखाएं। Mahabaleshwar जो है मुंबई से तकरीबन ढाई तीन सौ किलोमीटर के आसपास है। तो हमने सोचा क्यों ना अपनी गाड़ी लेकर ही जाया जाए। तो मेरे साथ सरिता जी, मेरी वाइफ, हम दोनों और दो छोटे-छोटे बच्चे हैं जिन्हें हम लेकर आए हैं घूमने के लिए। आप देख सकते हैं पूरी वादियाँ हैं, पूरी ग्रीनिश है, क्यों बारिश ज़्यादा नहीं है लेकिन हाँ थोड़ी-थोड़ी बारिश हुई है यहाँ पर। बहुत ऊंचाई पर है, धरती से बहुत ऊंचाई पर है ये। जैसे ही हम Mahabaleshwar पहुँचे तो हमारा एक्साइटमेंट इतना बढ़ गया था कि हमने गाड़ी साइड में लगाई और छोटे बच्चे और पूरी फैमिली के साथ पहुँच गए। आप देख सकते हैं कि हमसे रुका नहीं गया कि देखा जाए यहाँ पे रोक के, नज़ारा बहुत ही अच्छा था। दूर दूर तक सिर्फ पहाड़ी पहाड़ और बादल दिखाई दे रहे थे। रोड पे बहुत ही कम गाड़ियाँ और क्लाइमेट की तो बस पूछो मत, और पोल्यूशन का तो नाम ही नहीं है यहाँ पर। भाई पहाड़ों पे जाए और मस्ती ना हो, चिल्लाना ना हो, ऐसा कैसे हो सकता है। फुल मस्ती में थे बच्चे भी, बुआ बुआ चिल्ला रहे थे और बहुत ही अच्छा माहौल था वहाँ पे कि हल्की हल्की बारिश हो रही थी, कभी रुक जा रही थी बारिश। लो भाई हम पहुँच गए हैं कर्मा के रिसोर्ट में, जिसका नाम है कर्मा लेकवुड। अब लेकवुड क्यों है हम आपको बताएंगे कि चारों तरफ झील है, बहुत बड़ी झील है, लेकिन अभी पानी नहीं है झील में। और बहुत ही अच्छा बना है, पूरा लकड़ी का बना हुआ ये घर जो है पूरा। तो आप देख सकते हैं क्या इंटीरियर भाई, पहली बार ऐसी चीज़ें देखी हैं कि बहुत ही मज़ा आ गया बस देखने में। और देखते देखते जैसे ब्लॉग बना रहे थे बारिश हो गई, और बारिश भी पाँच मिनट में बारिश हो जाती है और पाँच मिनट में रुक जाता है। देखो बारिश कितनी तेज़ है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ भीड़ भाड़ से और मोबाइल की मोबाइल के सिग्नल भी नहीं आते हैं, आप, आपको कोई डिस्टर्ब भी नहीं करेगा यहाँ पर। इस सामने जो है ऑफिस है और यहाँ से हमें बुकिंग के लिए इंफॉर्मेशन देते हैं। हमारी बुकिंग हो गई है भैया, अब आपको ले चलते हैं रूम के अंदर। ये जो कॉटेज है पूरा वुडन का बना हुआ है, आप देख सकते हैं दीवारों से लेके फर्नीचर से लेके हर चीज़, कोई चीज़ की कमी नहीं है, लेकिन बहुत ही खूबसूरत है भाई देखने में ये। टीवी, एसी और बेड तो भैया कुछ क्या कहने हैं, हर चीज़ यहाँ पर एक लग्जरी दिख रही है।
और इसको बनाया इस ढंग से है कि बस क्या कहें, समझ में नहीं आ रहा है। और ये बाथरूम में बच्चे मस्ती कर रहे हैं। यहाँ से पूरा बाहर का व्यू है और यहाँ पर एसी की वैसे ज़रूरत है नहीं, लेकिन आप चलाना चाहो तो चला सकते हो। भाई इस वीडियो को हम यहीं बंद करना चाहेंगे क्योंकि वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाएगा और हर ब्लॉग में हम आपको बता दें अलग अलग चीज़ें दिखाएंगे हम, ठीक है।
और वीडियो को हम यहीं बंद करते हैं।
छोटी छोटी क्लिप देखने में आपको मज़ा आएगा। अब दीजिए इजाज़त और हाँ, लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा आपने अगर नहीं किया है तो।